पिछले वीडियो में हमने देखा कि कक्षा एक व दो का रिजल्ट किस प्रकार से तैयार होगा। साथ ही हमने जाना कि कक्षा एक और दो में वार्षिक परीक्षाएँ पृथक से नहीं होंगी। इनके लिए जो एफएलएन मिशन अंकुर के अंतर्गत आवधिक आकलन हो रहे हैं, इसी आवधिक आकलन से इनका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि कक्षा एक व दो के छात्रों का जो प्रगति पत्रक है, जो अंक सूची है, वो किस प्रकार से होगी। अंक सूची नहीं कहेंगे इसे, प्रगति पत्रक ही कहेंगे, क्योंकि इसमें अंकों का कोई उल्लेख नहीं रहेगा। और कक्षा एक व दो के छात्रों का जो प्रगति पत्रक है वो HPC holistic progress card है, समग्र प्रगति पत्रक। आइए देखते हैं कि कक्षा एक व दो के छात्रों का जो प्रगति पत्रक है, समग्र प्रगति पत्रक, इसे कैसे भरना है। इसमें बता दें कि चार चरणों में छात्रों का आकलन होगा इस प्रगति पत्रक में, जो कि आवधिक आकलन जो आपने किया है उसी आवधिक आकलन के आधार पर इसमें जानकारी फिल करना होगा। जैसे हम देखें तो सबसे पहला पेज जिसमें फ्रंट पेज है, समग्र प्रगति पत्रक लिखा हुआ है और यहाँ पर हमें जो शिक्षा सत्र है, शैक्षणिक सत्र, वो फिल करना होगा 2022-23। इसके पश्चात हम देखेंगे कि इसमें हमें छात्र की जो सामान्य जानकारी है, शाला का नाम है, विकासखंड जिले का नाम, अनुक्रमांक, वो सभी सामान्य जानकारी इसमें फिल करना है और छात्र का जो फोटोग्राफ्स है वो यहाँ पर चस्पा कर देना है। इसके पश्चात सेकंड पेज में हम देखेंगे कि इनका आकलन प्रारंभ हो जाएगा, जो कि चार चरणों में होगा। सबसे पहले चरण में सप्ताह एक से ग्यारह तक मिशन अंकुर के अंतर्गत जो अभ्यास पुस्तिका है, इनके पूर्ण होने के उपरांत जो आपने आकलन किया है वो इसमें दर्ज करना होगा। जैसे आप इसमें देखेंगे कि इसमें पॉइंट्स दिए गए हैं। जैसे पहला पॉइंट इसमें दिया गया है कि व्यक्तिगत स्वच्छता और साफ सफाई के साथ खाने की अच्छी आदतों का पालन करता है या करती है। अब यदि पहला जो पॉइंट है वो पूर्ण करता है, यहाँ पर यदि हम देखें तो इसके लिए निर्देश दिए गए हैं, स्वयं कर पाता है तो पहले बॉक्स में हमें टिक कर देना है, यदि सहायता के साथ कर पाता है तो सेकंड बॉक्स में करना है और अधिक सहायता के साथ कर पाता है तो थर्ड बॉक्स में इसमें टिक करना है। आपको इस प्रोग्रेस कार्ड में जो समग्र प्रगति पत्रक है इसमें केवल राइट टिक करना है बॉक्स में और यहाँ पर पॉइंट दिए गए हैं तो आपको पॉइंट पढ़ना है और छात्र के लिए जो भी लागू हो उस बॉक्स में आपको राइट निशान कर देना है। साथ ही इसमें देखेंगे कि पहला जो पार्ट है सामान्य जानकारी के लिए है, सेकंड जो पार्ट है सब्जेक्ट वाइज आ गया है जिसमें मूलभूत हिंदी भाषा एवं साक्षरता कौशल के संबंध में पॉइंट दिए गए हैं, तो इनके आधार पर इसमें आपको राइट टिक करना है या फिर नीचे इसमें मार्किंग के लिए भी दिया गया है, जहां मार्किंग करना है वहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मार्किंग के लिए दिया गया है। अब सत्रह पॉइंट्स हैं, सत्रह में से कितने मार्क्स इनको आ रहे हैं वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, कितने पॉइंट इन्होंने प्राप्त कर लिए हैं, तो वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। इसके बाद इसमें देखेंगे कि अगला जो दिया गया पार्ट इसमें अंग्रेजी विषय के लिए दिया गया है, जिसमें पॉइंट दिए गए हैं, आपको पढ़ना है और जिसमें छात्र सुटेबल है, जो छात्र के लिए लागू होता है, उस बॉक्स में आपको राइट टिक कर देना है। इसी प्रकार गणित विषय के लिए भी इसमें दिया गया है, तो गणित विषय के लिए जो भी छात्र कर पाता है उस पर आपको टिक कर देना है। अब पहले चरण में हमने पूर्ण कर लिया, इसके उपरांत हमें द्वितीय चरण जो है सेकंड चरण, जिसमें सप्ताह तेरह से सत्रह तक जो मिशन अंकुर अंतर्गत अभ्यास पुस्तिका है, इसमें छात्रों ने अभ्यास किया है, तो इसके अंतर्गत जो भी आपने आकलन किया है वो आकलन आपको यहाँ पर राइट निशान लगाना होगा। इसी प्रकार इसमें आप देखेंगे कि चार चरण दिए गए हैं और चारों चरण आपको आवधिक आकलन के आधार पर इसमें फिल करना होगा। जब हमने चारों चरण पूर्ण कर दिया छात्र का, इसके उपरांत हमें अपनी टिप्पणी लिखना होगा। जैसे अंत में आप देखेंगे कि बच्चे की प्रगति के संबंध में शिक्षक की टीप, तो यहाँ पर आपको टीप अंकित करना है। अब टीप अंकित करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उदाहरण भी दिए गए हैं, आप चाहें तो इन उदाहरणों की सहायता लेते हुए भी इसमें टीप अंकित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यदि हम देखें तो छात्रों का जो प्रगति पत्रक है कक्षा एक व दो के छात्रों का, वो कुछ इस प्रकार से राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा जारी किया गया है। साथ ही इसमें अंत में आप देखेंगे कि पालकों की टीप अंकित करने के लिए भी इसमें दिया गया है। जैसे आप देख सकते हैं बच्चे के कौशलों में वृद्धि के संबंध में पालक की टीप। अब नीचे जो बॉक्स दिए गए हैं पॉइंट्स के सामने, इन पर राइट टिक लगाना है पालकों के टीप के आधार पर। पालकों से पूछना है तो उनकी टीप जो भी होगी तो उस आधार पर आपको यहाँ पर राइट टिक लगाना होगा। इसके पश्चात अंत में हस्ताक्षर करना है। हस्ताक्षर की यदि हम बात करें तो जो प्रधान अध्यापक हैं उनके हस्ताक्षर होंगे, कक्षा शिक्षक जो हैं उनके हस्ताक्षर होंगे और पालक के भी हस्ताक्षर दिनांक के साथ में इसमें होना है। तो इस प्रकार से जो समग्र प्रगति पत्रक है कक्षा एक व दो के छात्रों के लिए वो दिया गया है। अब यदि हम बात करें कलर कोड की, तो जैसे आप देखेंगे कि अभी ग्रीन कलर का प्रगति पत्रक आप देख रहे हैं, तो ग्रीन कलर का जो प्रगति पत्रक है वो कक्षा एक के छात्र के लिए है। वहीं कक्षा दो के छात्र के लिए पिंक कलर का, गुलाबी कलर का जो प्रगति पत्रक है वो दिया जाएगा। और इसमें भी चार चरणों में जो छात्रों का आवधिक आकलन है वो अंकित करना है। जैसे आप देखेंगे कक्षा दो में भी चार चरणों में जानकारी दर्ज करना होगा, जिसमें पहले चरण में जैसे पूर्व में हमने देखा सेम उसी प्रकार से इसमें भी दिया गया है, जो कि चार चरणों में जानकारी अंकित करना है। अंत में शिक्षक को अपनी टीप अंकित करना है और इसके उपरांत जो पालक हैं उन्हें भी इसमें अपनी टीप अंकित करना होगा। तो इस प्रकार से कक्षा एक व दो के छात्रों के लिए holistic progress card राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा जारी किया गया है। अब यदि इस प्रोग्रेस कार्ड को आप डाउनलोड करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करके आप इस प्रोग्रेस कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ये थी कक्षा एक व दो के छात्रों के प्रगति पत्रक के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।